नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। अक्सर ये होता है कि सैनिक आतंकवादियों के हर मंसूबों को असफल कर देते हैं, लेकिन सैनिकों की एक चूक भारी पड़ जाती है और इसी चूक को लेकर के हम आंतरिक सुरक्षा पर बात करने लगते हैं। लेकिन पुलवामा की घटना में आंतरिक सुरक्षा पर बात जरूर होनी चाहिए, यह सबसे महत्वपूर्ण है। लेकिन इससे भी महत्वपूर्ण वह संदर्भ बिंदु है जहां से ये समझ में आया कि कश्मीर में आखिरकार नफरत क्यों फैल रहा है और उस नफरत के प्रतिक्रिया में भारत में नफरत क्यों फैल रहा है। इन सारे विषयों पर बात करने के लिए, उसकी सामाजिक और राजनीतिक पृष्ठभूमि पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं कश्मीरनामा किताब लिखने वाले हिंदी के चर्चित लेखक अशोक कुमार पांडेय। तो अशोक कुमार पांडेय जी, पहला सवाल यही है, एक लेखक के तौर पे जब पुलवामा की घटना आपके सामने आई, उसके बाद की जो प्रतिक्रिया आपकी होगी वो निश्चित आम जन से थोड़ी सी अलग होगी, क्योंकि आप उसकी सामाजिक पृष्ठभूमि को, राजनीतिक पृष्ठभूमि को, उसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि को सबको जान रहे होंगे। तो वो कौन सी प्रवृत्तियां थीं जो आपको एक अलग तरीके से उसको देखने के लिए मजबूर करती हैं?
देखिए, पहली बात तो एक लेखक के तौर पे जब आप देखते हैं पुलवामा को तो ज़ाहिर तौर पर जैसे किसी को भी तुरंत एक पागलपन जैसा, एक दुख जैसा सवार होता है कि 50 जवान हमारे मारे गए हैं। पहला तो वो दुख का ही मामला होता है, उस दुख के अलावा कोई और फीलिंग, कोई और भाव तुरंत आता ही नहीं है, आ ही नहीं सकता है। 50 लोगों की मौत, 50 जवान लोगों की मौत किसी भी देश के लिए एक मतलब दुख की भी बात है, शर्म की भी बात है, शोक की भी बात है। लेकिन हाँ, उसके आगे और पीछे भी सूझता है जब थोड़ी देर बाद हम सोचना शुरू करते हैं। पहला तो यही लगा था मुझे, उस समय भी यही लगा कि, और दुर्भाग्य से वो सही साबित हुआ कि इसके बाद जो कुछ होगा फिर वो एक चेन रिएक्शन बनेगा। पुलवामा में आतंकवादियों ने किया, उसके बाद जिस तरह का रिएक्शन हुआ, उस रिएक्शन से कश्मीर में वो प्रोसेस और बढ़ेगा, उससे और हमले होंगे। मतलब ये एक रुकने की जगह एक चेन रिएक्शन की तरह बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। दूसरा जो आपने बात की उसकी ऐतिहासिक, सामाजिक, सांस्कृतिक पृष्ठभूमि की बात, तो निश्चित तौर पे आ, उस समझदारी की एक ज़रूरत है कि आखिर वो कौन से फैक्टर्स थे कि नवासी में कश्मीर में इस तरह का माहौल बना कि तब से लेकर आज तक हम देख रहे हैं लगभग तीस साल बीत गया। बार बार हमें लगता है कि आतंकवाद अब नियंत्रण में आ गया, बार बार हमें लगता है कि अब बंदूक की बात शायद थोड़ी कम हो जाए, आ, कोई शांति की, की पहल उठे और एक सामान्य कश्मीर हमें देखने को मिले, और बार बार कोई ऐसी घटना हो जाती है कि चीज़ें फिर से उतनी ही मुश्किल हो जाती हैं। देखिए, एक बात तो जिसको कश्मीर समस्या कहा जाता है, कश्मीर समस्या कहीं न कहीं उसके ऐतिहासिक और सामाजिक जो उसका पूरा ताना बाना है उसमें कहीं न कहीं विन्यस्त है। उसको केवल 1947 में हिंदुस्तान pakistan के बनने और उसमें कश्मीर के कश्मीर के तीन हिस्सों में बंट जाने, हिंदुस्तान के सारे हिस्से क्लेम करने, pakistan के सारे हिस्से क्लेम करने, उसके बाद यूएन में जाने, सिर्फ उसी से सारा कुछ तय नहीं होता है। वो महत्वपूर्ण है ही, लेकिन उसी से सारा कुछ तय नहीं होता है। उस हाल तक कश्मीर पहुंचा कैसे, बहुत थोड़े से में वो जानना बहुत ज़रूरी है। देखिए, कश्मीर के अंदर इस्लाम जब आया तो वो तलवार के जोर पर नहीं आया, इस बात को समझना चाहिए। बिल्कुल ठीक बात है कि सिकंदर बुतशिकन के ज़माने में बहुत सारा अत्याचार हुआ और सारा कुछ हुआ, लेकिन कश, कश्मीर का जो इस्लामाइजेशन हुआ चौदहवीं सदी का, कश्मीर का जो इस्लामाइजेशन हुआ, जो रूरल स्तर पे कश्मीर के आम लोगों का जो इस्लामीकरण हुआ, वो वहाँ पर सूफ़ी परंपरा में हुआ।
वो दौर कौन था?
अब वो सूफ़ी इस्लाम ऐसा था कि 19वीं सदी में कई सारे अंग्रेज जो वहाँ पर गए, उन्होंने कहा कि ना तो ये ना, ना तो यहाँ के हिंदू हिंदू लगते हैं, ना तो यहाँ के मुसलमान मुसलमान लगते हैं। मतलब वो एक ऐसी ख़ास तरह की मिली-जुली संस्कृति का विकास हुआ था जिसमें वहाँ का पहनावा, वहाँ का खाना पीना, वहाँ का सारा कुछ एक अलग तरह का था, जिसको कई बार हम कश्मीरियत कह लेते हैं, जहाँ जाति और धर्म की धर्म की पहचान पीछे हो जाती है, सांस्कृतिक पहचान बड़ी हो जाती है कश्मीरी होने की, उसको हम कश्मीरियत कह लेते हैं, बाद में दिया हुआ शब्द है। तो इस तरह का एक इस्लाम, इस तरह का एक हिंदुइज्म वहाँ पर डेवलप हुआ था, जो बाकी आप जानते हैं कि वहाँ का शैव धर्म भी जो है वो बाकी शैव से अलग है, उसको कश्मीरी शैव कहते हैं, त्रिक फिलासफी है उसकी। तो ये जो एक खास तरह का था, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हिंदू मुसलमान के बीच में कोई लड़ाई नहीं थी, कोई भेद नहीं था। हिंदुओं के नाम पे सिर्फ कश्मीरी पंडित थे वहाँ पे, कश्मीरी ब्राह्मण थे वहाँ पे, और ऐसा नहीं था उनके बीच में भी वैसे ही लड़ाइयाँ, वैसे ही सारा कुछ था जैसे बाकी जगहों पे होता है, लेकिन वो भी वैसे ही मिलजुल के रहना सीख चुके थे जैसे कि बाकी जगहों पे रह रहे थे। अब इसमें देखिए 1846 में जब वहाँ पे डोगरा शासन आता है, उसके बाद खासतौर पे उन्नीसवीं बीसवीं सदी की शुरुआत से वहाँ पे मॉडर्नाइजेशन शुरू होता है। पढ़े लिखे जो थे वो कश्मीरी पंडित थे और फारसी वहाँ की राजभाषा लंबे समय तक रही थी, तो उन्होंने फारसी पढ़ लिया था। और जो पंडित फारसी पढ़ के सर नौकरियों में जाते थे उनको कारकुन वर्ग से कहा जाता था, और पंडितों के भीतर जो कारकुन क्लास था वो सबसे मजबूत क्लास के रूप में उभरा था, जो श्रीनगर और उसके आसपास रहता था। तो फारसी सीखने की वजह से ये लोग नौकरी में थे और कश्मीरी मुसलमान काफ़ी पीछे था, हालांकि पॉपुलेशन उसकी 96% थी घाटी के अंदर, लेकिन ज़्यादातर वो खेती और इनसे जुड़े हुए काम करता था। आप देखेंगे कि वही पीरियड है जिस समय शाल की डिमांड अचानक जो इंग्लैंड और फ्रांस का युद्ध होता है, उसके जर्मनी और फ्रांस का युद्ध होता है, उसके बाद अचानक शाल की डिमांड बहुत वहाँ पे डाउन हो जाती है। बाकी सारे जो इस तरह के काम हैं, गैर कृषि जितने व्यापार हैं, वो सारे के सारे अचानक बहुत कम हो जाते हैं। बेरोजगारी बड़े पैमाने पे वहाँ सामने आती है। बेरोजगारी आती है तो दिखाई देता है कि नौकरी के लिए पढ़ना ज़रूरी है, वो भी अपने बच्चों को पढ़ाना शुरू करते हैं, उनके बीच में एक शिक्षा का आंदोलन शुरू होता है। उसी बीच में अंग्रेज़ भी हैं, मतलब एक अजीब सी स्थिति थी कि एक तरफ डोगराज थे, एक तरफ अंग्रेज़ भी थे। अंग्रेज वहाँ पर उर्दू को ले, अंग्रेज़ों के दबाव में वहाँ पर उर्दू आती है। उर्दू आने पे कश्मीरी पंडित भी परेशान होते हैं क्योंकि वो तो फारसी में ट्रेंड थे। पंजाब से, यूपी से, बंगाल से लोग आ के वहाँ पे नौकरियों में भर दिए जाते हैं। तो आप देखते हैं सबसे पहला जो वहाँ आंदोलन शुरू हुआ, मुल्की गैर मुल्की आंदोलन शुरू हुआ, यानी कश्मीर की नौकरी कश्मीरियों के लिए, और वो आंदोलन कश्मीरी पंडितों ने किया क्योंकि नौकरी उनका मामला था। आप देखिए वो उर्दू के खिलाफ फारसी के पक्ष में और कश्मीर कश्मीरियों के लिए, ये दोनों आंदोलन कश्मीरी पंडितों का शुरू किया हुआ है।
जो बाद में जिसके चलते स्टेट सब्जेक्ट का पूरा रूल बना, जो पैंतीस ए पे आजकल बहुत विवाद होता है, वो उसी ज़माने का बना हुआ रूल है जिसमें वहाँ से है, जहाँ बाहर के लोग वहाँ ज़मीन नहीं खरीद सकते, बाहर के लोग वहाँ नौकरी नहीं कर सकते, वो इसलिए किया गया ताकि स्थानीय लोगों को नौकरी दी जा सके।
अच्छा, संदर्भ बिंदु वहीं से है ये।
लेकिन तब तक कश्मीरी मुसलमान भी पढ़ लिख के आ गए। जब पढ़ लिख के आ गए तो उन्होंने अपना अधिकार मांगा कि हमें भी नौकरियाँ चाहिए। वो कह रहे थे कि हम छियानवे परसेंट है पॉपुलेशन में, कम से कम पचास परसेंट नौकरी हमको दी जाए। और स्टेट इस तरह से डेवलप कर नहीं रहा था कि इतने सारे लोगों को नौकरी दी जा सके। और किसी तरह से ऐसा था कि स्टेट के जो प्रमुख पद थे, खासतौर पे क्लरिकल और अकाउंटेंट वाले जो पद थे रेवेन्यूज वगैरह में, वो सारे के सारे कश्मीरी पंडितों से, सारा का सारा ना भी कहिए तो काफ़ी हद तक कश्मीरी पंडितों से भरे हुए थे। तो वो एक द्वंद्व शुरू होता है। उस द्वंद्व में 1947 आता है। अब 1947 में भी एक ऐसी स्थिति बनती है कश्मीर की विशिष्ट जो पूरे देश में किसी की नहीं बनती है। मुस्लिम बहुल देश प्रदेश और हिंदू राजा। ये स्थिति हैदराबाद में थी, जूनागढ़ में थी। हैदराबाद जूनागढ़ में भी हिंदू बहुल स्टेट था और मुस्लिम राजा था, लेकिन वो दोनों कहीं ना कहीं आपकी सीमा के अंदर पड़ रहे थे और उन पर आपने अपने तरीके से हमने वहाँ पर हिंदुस्तान में उनको शामिल कर लिया। कश्मीर की एक तो सीमा भी pakistan से मिल रही थी और हिंदुस्तान से भी मिल रही थी, प्लस मुस्लिम रैयत ज़्यादा थी, राजा हिंदू था। तो एक विवाद वाली स्थिति पैदा हुई और उसमें Seikh Abdullah इकलौते लीडर के रूप में खड़े होते हैं जो हिंदुस्तान के समर्थन में खड़े होते हैं। और Seikh Abdullah जब हिंदुस्तान के समर्थन में खड़े होते हैं तो वही हमारा तुरुप का इक्का थे जिसके भरोसे नेहरू ये नेहरू और गांधी का ये मानना था कि धर्म के आधार पर कोई बंटवारा नहीं हुआ है और ये हमारे लिए डेमोक्रेसी और सेकुलरिज्म का एक मॉडल होगा कि हिंदुस्तान के अंदर एक मुस्लिम बहुल राज्य जो है वो खुशहाली के साथ मिलजुल के रह रहा है। लेकिन उसी बीच में आप जानते हैं कबायली आक्रमण हुआ, कबायली आक्रमण हुआ तो हरि सिंह भाग कर आ गए यहाँ पर और फिर फाइनली भारत में विलय का, हरि सिंह किसी से मिलना नहीं चाहते थे, हरि सिंह आज़ाद रहना चाहते थे, लेकिन फाइनली भारत से विलय का मामला हुआ। उस विलय में क्लियर शर्तें रखी गई थी। उस विलय में भी शर्तें थी कि सिर्फ तीन मामलों में हम भारत का आधिपत्य स्वीकार करेंगे, बाकी मामलों में हम आज़ाद रहेंगे। यह हरि सिंह की, हरि सिंह और करण सिंह की उन शर्तों में था, जिसके चलते जब ये शर्तें फॉर्मलाइज हुई तो 370 बना, जिसमें तीन मामलों में हमारा प्राधिकार था और बाकी मामलों में बाह्य सुरक्षा, बाह्य सुरक्षा हमारी होनी थी, भारत की होनी थी, मुद्रा हमारी चलनी थी, टेलीग्राफ और टेलीफोनिक सर्विस जो थी वो हमें देनी थी, बाकी आंतरिक अपनी व्यवस्था उनको खुद करनी थी। अब आपको बताऊं कि जब संसद में यह आया तो ये कहा गया कि 370 तोड़ने वाला नहीं, जोड़ने वाला, जोड़ने वाली चीज है। 370 वो वो पुल है जिससे कश्मीर से हम हिंदुस्तान आते हैं और हिंदुस्तान कश्मीर, हिंदुस्तान से कश्मीर जाते हैं। इसका किसी ने विरोध नहीं किया। और 370 जब लागू हुआ था तो गुलजारी लाल नंदा ने एक बात कही थी कि ये वो लंबी रोशनी की सुरंग है जिससे हम कश्मीर तक पहुंचेंगे। यानी क्या लगा था कि हमारे बीच में जब रिश्ते अच्छे रहेंगे तो ये धीरे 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 होते ऐसा होगा कि नॉर्मलाइज हो जाएगा, जब वो भरोसा पैदा हो जाएगा तो कश्मीर हमारा उसी तरह से हिस्सा हो जाएगा जैसे बाकी स्टेट है। लेकिन दुर्भाग्य यही रहा कि वो भरोसा कभी पैदा नहीं हुआ।
उस समय एक और घटना मैं ज़रूर बताना चाहूँगा कि वहाँ पर पूरे हिंदुस्तान में सबसे बड़ा और सबसे महत्वपूर्ण कहीं भूमि सुधार हुआ है, लैंड रिफॉर्म हुआ है, तो कश्मीर के अंदर हुआ है। और उसमें शेख साहब ने कोई मुआवजा भी नहीं दिया। तो जो बड़ी पूंजी, बड़ी बड़ी खेतिहर थे, जो बड़े डोगराज थे, कुछ कश्मीरी पंडित थे, कुछ कश्मीरी मुसलमान भी, उनकी ज़मीनें अचानक वहाँ पे टिलर के पास चली गई, लैंड टू टिलर में टिलर के पास, खेतिहर के पास चली गई। इन सबसे जो माहौल बना उससे वहाँ शिक्षा का फिर एक विस्फोट हुआ। जब आपके पास थोड़ा पैसा आता है तो आप आगे देखते हो, पढ़ाना लिखना शुरू करते हो। साठ और सत्तर के दशक आते आते वहाँ पे स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ खूब सारी खुल गई, लोग खूब पढ़ रहे थे, डॉक्टर बन रहे थे, लेकिन समस्या वही नौकरियों की थी। नौकरियाँ नहीं मिल रही थी, स्टेट के अंदर नौकरियाँ नहीं थी। इन सब के बीच सारे हाल, सारा आ, सारे हालात कुछ इस तरह बनते चले गए कि नवासी का दौर आते आते एक तो Seikh Abdullah साहब की विदाई हो गई, और Seikh Abdullah जब तक रहे उन्होंने तो कभी ये जमातुल इस्लामी का जो जमात इस्लामी है उसके मदरसे एक बार सारे बंद करवा दिए थे, कभी इनके लीडर्स को बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण बनने नहीं दिया क्योंकि उनकी अपनी एक मास अपील थी, लोग उनके साथ खड़े होते थे। उनके बाद कोई ऐसा नेता नहीं रह गया जिसकी इस तरह से मास अपील हो और वो भारत समर्थक भी हो। फारूक अब्दुल्ला थे लेकिन वो बिल्कुल नए आए थे और नए लोगों के साथ जो प्रॉब्लम होती वो उनके साथ थी। तो छियासी आते आते, पचासी छियासी आते आते एक ऐसा माहौल बना था जिसमें एक खास तरह का गुस्सा और फ्रस्ट्रेशन था। छियासी में जो वहाँ चुनाव होता है उस चुनाव को कश्मीर के इतिहास का सबसे बड़ा रिग्ड चुनाव मानते हैं। उस चुनाव का किस्सा मैं बार बार सुनाता हूँ कि सैयद सलाउद्दीन किसी और नाम से थे उस समय, वो चुनाव लड़ रहे थे और आमिर कादल से लगभग उनको विजेता घोषित कर दिया गया था। ये हालत थी कि नेशनल कॉन्फ्रेंस का जो उम्मीदवार था वो उठ के अपने घर चला गया था। थोड़ी देर बाद ऐसी हालत पलटी कि नेशनल कॉन्फ्रेंस वाले को घर से बुला के विजेता घोषित कर दिया गया। इनके यासीन मलिक जो थे वो इनके एजेंट थे। जब जब इन लोगों ने बहस करनी शुरू की दोनों लोगों को जेल में डाल दिया गया। फाइनली सैयद सलाउद्दीन pakistan चला गया और यासीन मलिक आप जानते हैं उसने बाद में जेकेएलएफ बनाई हाजी ग्रुप के साथ मिलके। तो एक तो डेमोक्रेसी डेमोक्रेसी उस तरह से प्रैक्टिस नहीं हुई जैसे पूरे देश में होती थी, रोजगार और बाकी सारी समस्याएं थी ही, और उसी बीच में आ, pakistan जो था उसने अपने तरीके से मदद करके वहाँ पर एक रेडिकल इस्लामिज्म को का प्रसार करने की कोशिश की। लेकिन आप देखिए कश्मीर में शुरुआत में जब ये लड़ाई शुरू होती है 89 की, तो उस समय जो लड़ाई का लड़ाई की कमान है वो जेकेएलएफ के पास है। जेकेएलएफ वो संगठन है जो आज़ादी की मांग करता है, भारत भी नहीं pakistan भी नहीं, और pakistan जेकेएलएफ को सपोर्ट करता है। ये सारे यासीन मलिक या जो भी हैं, जरगर हैं, ये सारे के सारे pakistan जाके और वहाँ से ट्रेनिंग ले लेके आए थे। लेकिन जो ही लड़ाई आगे बढ़ती है pakistan इनसे सपोर्ट खींच के ऐसे लोगों को आगे करता है जो pakistan सपोर्टर हैं, हिजबुल मुजाहिदीन, गिलानी जिनका पॉलिटिकल लीडर बनता है। और हिजबुल मुजाहिदीन ये हालत कर देता है कि जेकेएलएफ वहाँ पर एक बहुत छोटी सी फोर्स बन के रह जाती है, ज़्यादातर कमांडर या तो मार दिए जाते हैं या गिरफ्तार कर दिए जाते हैं, और बाद में यासीन साहब कहते हैं कि जी हम तो अब गांधीवादी हो गए, अब हम गांधीवादी तरीकों से मानेंगे। और उसके बाद ये आपका जैश जिसने है, जैश मोहम्मद हो, लश्कर तैयबा हो, हिजबुल मुजाहिदीन हो, हरकतुल मुजाहिदीन हो, सारे वही संगठन वहाँ पे सक्रिय हैं जो संगठन pakistan के समर्थक थे, और गिलानी उनका फ्रंट लीडर है।
तो ये माहौल बंद, और लेकिन नवासी में जब ये होता है उसके बाद आप देखिए कि लगातार उसके आर्म्ड रिस्पॉन्सेस किए जाते हैं। शुरू में तो मजबूरी थी, जब इतनी बुरी तरह से वहाँ पे आतंकवाद फैल चुका था तो आपको सेना भेजने के अलावा कोई और चारा था नहीं। लेकिन मेरा मानना है कि सेना के साथ साथ बातचीत की एक प्रक्रिया वहाँ के लोगों को थोड़ा सोचने समझने समझाने की प्रक्रिया चली होती तो शायद आसान होता, लेकिन वो प्रक्रिया दुर्भाग्य से चली नहीं और आप देखते हैं कि आतंकवाद का वो प्रोसेस लगातार बढ़ता चला जाता है। वाजपेयी ने कोशिश की थी लेकिन उस पर
हाँ, आपकी बातों से ये बात तो समझ में आया कि पैंतीस ए का मसला आज़ादी से पहले का है, विलय से पहले का, उसकी कश्मीर की अपनी पृष्ठभूमियाँ थी जिसकी वजह से आया, 370 भी उसकी वजह से आया। लेकिन एक चीज़ आप ये बताइए कि लोकतंत्र से पहले जो मुस्लिम मुस्लिम वो मुस्लिम में बदल रहे हैं और उसके बाद जो इस्लामिक रेडिकलाइजेशन की तरफ जा रहे हैं, अब लोकतांत्रिक ढांचे में उधर अपना pakistan है और इधर भारत है, तो ये इस्लाम की तरफ जो झुकने का मसला है वो भारत की तरफ क्यों नहीं है झुकाव उसका?
नहीं, झुकने का तो मसला है ही नहीं ना, क्योंकि इस्लाम तो है वहाँ पे, कोई नया तो नहीं आया। परिवर्तन ये हुआ कि जब pakistan वहाँ पे एंट्री करना शुरू करता है तो जो वहाँ का पारंपरिक सूफी इस्लाम था, जो मिलजुल के रहने के, अहिंसक होने के, अहिंसक होने की बात करता था, उसकी जगह पे वहाँ पे रेडिकल इस्लाम, जिसको आप वहाबिज्म कहते हैं, वो आना शुरू होता है। और वो संघर्ष इतना बड़ा होता है कि आप आज देखेंगे कि सूफी इस्लाम वहाँ पर एक किनारे में जा चुका है और वहाँ पूरी तरह से वहाबिस्ट इस्लाम ने वहाँ पर कब्जा जमा लिया है। और वहाबिस्ट इस्लाम के कब्जा ज़माने से वहाँ के लोकल कल्चर पर जो असर पड़ा है, उस लोकल कल्चर के असर, उस लोकल कल्चर पर ये असर पड़ा है, नई तरह की मस्जिदें, इस्लाम को लेकर नई तरह की कट्टरता, और ये सारी चीज़ें हमें दिखाई दे रही हैं।
हम्म।
अब सवाल pakistan की तरफ झुकने और हिंदुस्तान की तरफ झुकने का, मैं नहीं समझ पाता हूँ कि pakistan की तरफ पूरे कश्मीर का कोई एक तरफा झुकाव है। देखिए, मेरे ख्याल से 2000 के दशक में कम से कम दो सर्वे ऐसे हुए हैं जिसमें वहाँ के लोगों ने pakistan को, को समर्थन नहीं दिया है।
हम्म, हम्म, हम्म।
मैंने बार बार गिलानी का नाम आपके सामने लिया। आप देखिए कि मीर वायज जो अभी हैं, इनके पिता जो थे उनकी हत्या होती है। उनकी हत्या होती है तो सबको सबको पता होता है कि हिज़बुल मुजाहिदीन ने मारा है। उनकी हत्या के बाद उनका शव लेकर लोग निकलते हैं, बड़े गुस्से में हैं, नारे वगैरह लग रहे हैं। अब अचानक उस शव पे गोलीबारी हो जाती है और लगभग साठ से लेकर सौ लोग मारे जाते हैं और इस तरह से मारे जाते हैं कि उनके शव में भी छः गोलियां पाई जाती हैं। जगमोहन उस समय राज्यपाल थे। अब ये क्यों हुआ, किसकी गलती हुई? जगमोहन कहते हैं कि फारूक अब्दुल्ला के चलते हुआ, फारूक साहब कहते हैं कि जगमोहन के चलते हुआ। तो क्यों हुआ, कैसे हुआ, मैं नहीं जानता। कोई भी यहाँ बैठ के कैसे कह सकता है, आप किसी का वर्जन ही दे सकते हैं। लेकिन जो हुआ वो बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण था। जिस समय हम इस बात का फ़ायदा उठा सकते थे कि आपके सबसे बड़े लीडर जो मीर वायज़ हैं, वहाँ के धार्मिक मीर वायज़ मतलब सबसे बड़े जो वहाँ के पुजारी हैं जामिया मस्जिद के, उनकी हत्या हिजबुल मुजाहिदीन कर रहा है, हमको तो इसका पॉलिटिकल फ़ायदा उठाना चाहिए था और pakistan को अलग थलग कश्मीरी मुसलमानों के बीच में कर देना चाहिए था। लेकिन गोलीबारी हो गई तो वो लोग हमारे खिलाफ हो गए। अब्दुल गनी लोन, जब वो भारत से बातचीत के पक्षधर होते आते हैं, उनकी हत्या हो जाती है। फजलुल हक कुरैशी, वाजपेयी साहब की बातचीत चल रही थी और वाजपेयी साहब की बातचीत में सबसे सबसे सक्रिय लोगों में फजलुल हक कुरैशी थे। हिजबुल मुजाहिदीन के लोग उनको गोली मारते हैं, उनका आधा शरीर फालिज हो जाता है और वो अंदर पड़े हुए हैं। अभी अभी इन लोगों की सुरक्षा भी हटा दी गई, फजलुल हक की सुरक्षा भी हटा दी गई।
तो ये बात भी समझना मुश्किल है कि
तो ये ये बात समझना होगा कि वहाँ पे वाकई pakistan के समर्थक हैं लोग हाँ। या गिलानी और हिजबुल मुजाहिदीन या जैश मोहम्मद जैसों के डर से वो हिंदुस्तान के पक्ष में नहीं बोलते हैं। ये भी तो हो सकता है कि वो इन इस, इन वजहों से वो हिंदुस्तान के पक्ष में ना बोल रहे हों। अब्दुल गनी अब्दुल गनी भट्ट जिनको अभी सुरक्षा हटाई गई है, जब अभी दिनेश्वर जी को भेजा गया वहाँ इंटरलोकूटर बनाकर, तो सिर्फ अब्दुल गनी आए थे बात करने के लिए, उसके बाद उनको संगठन से निकाल दिया गया। ये किस डर से किया गया? तो ये भी हो सकता है कि आईएसआई का और हिजबुल मुजाहिदीन का और जैश मोहम्मद का डर ऐसा हो कि वो लोग चाह कर भी हिंदुस्तान से बातचीत करने या हिंदुस्तान की तरफ बढ़ने की हिम्मत ना कर पा रहे हों। तो मुझे लगता है कि उन लोगों से बात करने का और वहाँ प्रो इंडिया एक आ, मतलब अपना एक बेस डेवलप करने की कोशिश की जानी चाहिए।
उन्नीस सौ नवासी के बाद भारत में बहुत सारी सरकारें हैं, आपको कौन लगता है कि कौन सी सरकार ऐसी थी जिसने अच्छे से बात की?
देखिए, बिल्कुल इसमें बिना शक के मैं कहूँगा सिर्फ वाजपेयी की सरकार ऐसी थी, सिर्फ उन्नीस सौ नवासी से नहीं, नेहरू के बाद उन्नीस सौ चौंसठ के बाद वाजपेयी की सरकार इकलौती ऐसी सरकार थी जिसने कश्मीर समस्या को समझने की, कश्मीर में सारे लोगों से बातचीत करने के, सारे पूर्वाग्रह एक तरफ रख के, जैसे मैं अपने सारे पूर्वाग्रह एक तरफ रख के वाजपेयी की तारीफ कर रहा हूँ, वाजपेयी ने भी अपने सारे पूर्वाग्रह एक तरफ करके सबसे बातचीत की, मीर वाइज से बात की, अब्दुल गनी भट्ट से बात की, आपका फजलुल हक कुरैशी से बात की, सभी से बात की। और एक ऐसा माहौल बनने लगा था कि ऐसा लग रहा था कि कश्मीर का कोई ना कोई परमानेंट सोल्यूशन बहुत जल्दी हो जाएगा। लेकिन आप जानते हैं आगरा समिट फेल हुआ और वो सोल्यूशन नहीं हो पाया, उसके बाद तो कारगिल तक मामला पहुंचा, वो सब सारे लोग जानते हैं। लेकिन वो कोशिश बिल्कुल ईमानदार थी और उसका असर आप देखिए कि पिछले चुनाव में जब सारे लोग हिंदुस्तान में ये कह रहे थे कि मोदी मुसलमान के विरोधी हैं वगैरह वगैरह, तो कश्मीरी उनका समर्थन कर रहे थे इसलिए क्योंकि वो वाजपेयी की पार्टी से हैं। तो कश्मीर में bjp को लेकर कोई इस तरह का बुरा माहौल 2014 में आपको दिखाई नहीं देता है, क्योंकि वो वाजपेयी एरा उनको याद था। ऐसा नहीं कि वाजपेयी एरा के बाद कोई बहुत ख़राब पीरियड हो गया हो, लेकिन उस पूरे 10 साल में जो मनमोहन सिंह जी रहे उन्होंने कोई प्रो एक्टिव पॉलिसी नहीं अपनाई। ठीक है, जैसा चल रहा था वैसा चलता रहा। आर्मी ने बहुत अच्छा रोल निभाया, आर्मी ने स्कूल्स खोले, हॉस्पिटल्स खोले, लोगों के साथ बड़ा अच्छा रिश्ता बनाया और ठीक ठाक माहौल था।
ये, लेकिन ये, ये बात भी है ना कि पूरी दुनिया में देखा जा रहा है कि गवर्नेंस का गवर्नेंस का जो मॉडल है वो फेल हो रहा है, तो लोग आइडेंटिटी पे राजनीति करते हैं। तो अगर भारत से आइडेंटिटी पे राजनीति किया जाए, एक पार्टी ही ऐसी है जो हिंदुत्व के नाम की विचारधारा पे अपनी राजनीति करती है, तो आपको लगता है कि उसके रहने मात्र से अगर अल्पसंख्यक दर्जे वाला एक राज्य है जो बॉर्डर पर है, उसको कुछ प्रभावित करती है वो पार्टी?
अब वो आइडेंटिटी पॉलिटिक्स वगैरह सब ठीक है, उसमें बहुत सारा, हर पार्टी की अपनी आइडेंटिटी पॉलिटिक्स है, हर पार्टी का अपना एक कोर वोटर है, इसलिए हर पार्टी की अपनी सीमाएं हैं, पॉलिटिक्स में वो होता ही है।
नहीं, यही तो देखा जा रहा है ना कि नफरत, उस घटना के बाद जो नफरत फैली है, जिसमें क्या कहते हैं कश्मीरी रेसिडेंट को यहाँ से बाहर निकाला जा रहा है, फिर वो सारी चीज़ें चीज़ चल रही हैं, तो ये तो वो उस मसले को और गहरा बनाते जा रही हैं।
ये दुर्भाग्यपूर्ण है, ये दुर्भाग्यपूर्ण है। जाहिर तौर पे। अब देखिए, मैं बताऊं कि वहाँ से बच्चों को लोग क्यों बाहर भेजते हैं।
वहाँ से बच्चों को लोग इसलिए बाहर भेजते हैं कि वो जाएँ, यूनिवर्सिटी में पढ़ें, लंदन में नौकरी मिल जाए, दिल्ली में नौकरी मिल जाए, बैंगलोर में नौकरी मिल जाए, वहाँ नौकरी करें, यहाँ सिर्फ गर्मी की छुट्टियों में आएँ, कुछ दिन रहें और चले जाएँ, ताकि मिलिटेंसी से दूर रहें, शांति का जीवन जिएँ। कोई भी यही चाहता है। हम यूपी बिहार के लोग हैं, हमारे माँ बाप भी कई बार हमको इसीलिए बाहर भेजते हैं कि यहाँ के माहौल में रहेगा तो बिगड़ जाएगा। अब जहाँ इतना बिगड़ा हुआ माहौल है वहाँ के माँ बाप के बारे में आप समझ सकते हैं। तो जब हम इनको मार पीट के फिर से वहाँ भिजवा देंगे तो पहला पहली बात तो ये कि इनकी पढ़ाई डिस्टर्ब हो गई, करियर ख़त्म हो गया, तो करेंगे क्या। दूसरा, इनके मन में जो भाव पैदा होगा वो क्या भारत के समर्थन में होगा? आखिर अंत में तो हम यही चाहते हैं ना कि सारे कश्मीरी भारत का समर्थन करें और भारत के साथ रहें। तो ऐसी हरकतें करके उनको अगर हम भारत का दुश्मन बना रहे हैं तो ये देशभक्ति वाला काम है या देशद्रोहता वाला काम है, ये तो जनता को डिसाइड करना होगा, मैं कौन होता हूँ बोलने वाला।
आपने तो पूरी किताब लिखी होगी, आपको क्या लगता है कि इतनी बड़ी सैनिक रख करके एक राज्य चला अपने आ, क्या कहते हैं कि अपने फेडरल गवर्नमेंट को अच्छे तरीके से चला सकता है वो?
कश्मीर का कश्मीर का पहला इतिहास जो मिलता है, आप सबने नाम सुना, राज तरंगिणी। राज तरंगिणी का पहला श्लोक कल्हण लिखते हैं कि कश्मीर एक ऐसा राज्य है जिसको आध्यात्मिक शक्ति से तो जीता जा सकता है, लेकिन सैन्य शक्ति से नहीं जीता जा सकता। तो सेना रख के हम अगले हज़ार साल तक आराम से कश्मीर को अपने साथ रख सकते हैं। हमारी सेना बहुत मजबूत है और हमारी सेना में बड़े जांबाज बहादुर हैं और हम बहुत टेक्निकली फॉरवर्ड हैं हमारी सेना के मामले में, कहीं से हम कमज़ोर नहीं है, रख सकते हैं। लेकिन अगर बिना सेना रखे अगर उनको अपने साथ रखने का कोई तरीका निकाला जाए तो क्या बुराई है? दो लाख सवान जवान हमारे हैं, उनके ऊपर हमारा खर्चा हो रहा है, बार बार जवानों की हत्या होती है, इतने परिवार इतने परिवार उजड़ जाते हैं, उनको मेंटेनेंस, उनके मेंटेनेंस करने में इतना सारा खर्चा होता है। अगर हम सब सब छोड़ दें, शुद्ध हिंदुस्तानी की तरह एकदम एकदम केवल हिंदुस्तानी की तरह सोचें, तो अगर कोई ऐसा रास्ता हो कि इससे कम सेना रखे, केवल सीमाओं को अपने सुरक्षित करके और कश्मीर के अंदर की समस्या कश्मीरी खुद सुलझा ले, कश्मीर की पुलिस सुलझा ले, कश्मीर के नेता सुलझा लें, अगर ऐसी कोई व्यवस्था हम बना दें कि कश्मीर हिंदुस्तान में भी रहे और हमारी सेना भी वहाँ ना रखना पड़े, तो इसमें क्या बुराई है?
एक लेखक के तौर पर आपने सवाल वहाँ के नागरिकों से ज़रूर पूछा होगा कि आपके लिए आज़ादी का क्या मतलब होता है, तो आपको क्या लगता है कि उनके लिए आज़ादी?
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, जब आज़ादी की लड़ाई हम लड़ रहे थे, हिंदुस्तान जब लड़ रहा था, तब तो pakistan भी हिंदुस्तानी था, पूरा सारा एक साथ ही था। तो आज़ादी की लड़ाई, आज़ादी का मतलब सबके लिए थोड़ा थोड़ा अलग था, केवल थोड़ा थोड़ा अलग था। भगत सिंह के लिए थोड़ा सा अलग था, नेहरू के लिए थोड़ा सा अलग था, लेकिन एक चीज़ क्लियर थी कि अंग्रेज़ यहाँ से जाए। लेकिन कश्मीरियों के साथ ये मामला इतना कन्फ्यूज़न वाला है कि अलग अलग मैं बात करूंगा तो घंटों सिर्फ इसी पे बात करनी पड़ेगी। जैसे गिलानी के लिए आज़ादी का मतलब है pakistan में विलय। एक ज़माने में जो हाशिम कुरैशी, जिनको जिनसे अभी सिक्योरिटी हटाई गई है, वो जेकेएलएफ से जब अलग हुए, जेकेएलएफ से वो अलग हुए इसी मुद्दे पे कि pakistan का समर्थन कर रहा है, pakistan से समर्थन ले रहा है जेकेएलएफ, तो उनके लिए है कि ना हिंदुस्तान ना pakistan, केवल कश्मीर की आज़ादी, हिंदुस्तान भी वापस जाए, pakistan भी वापस जाए। और जब मैं कश्मीर की आज़ादी का की बात कर रहा हूँ तो हमेशा ध्यान रखिए, कश्मीर मतलब सिर्फ कश्मीर घाटी नहीं, pakistan के कब्ज़े वाला कश्मीर भी और pakistan के कब्जे का जो ऊपर वाला हिस्सा है ना, जिसको नॉर्दर्न एरिया कहते हैं, गिलगित बाल्टिस्तान। और याद रखिए कि उसका एक हिस्सा हिस्सा जो है वो अब सीओके है, यानी चाइना ऑक्यूपाइड कश्मीर है। यानी जो कश्मीर था पूरा जम्मू और कश्मीर, उसका एक हिस्सा हमारे भारत में है, दूसरा हिस्सा दूसरे हिस्से के दो हिस्से हुए हैं, एक pakistan के पास, एक नॉर्दर्न एरिया और नीचे एक इसको आज़ाद कश्मीर वो बोलता है, और एक हिस्सा उसने चाइना को गिफ्ट कर दिया है। तो जो प्रो आज़ादी के लोग थे उनका कहना है कि इस पूरे इलाके से हिंदुस्तान, pakistan, चाइना सब हटें, हम आज़ाद रहें। ये तो नेताओं की बात हो गई। आम आदमी के बीच में वाकई ये कंफ्यूजन है कि आज़ादी का मतलब क्या है। Seikh Abdullah कई बार कह चुके हैं, फारूक ने भी कई बार कहा है कि ये संभव ही नहीं है कि कश्मीर जो है वो हिंदुस्तान और pakistan से आज़ाद रह के एक इंडिपेंडेंट स्टेट की तरह काम कर सके। इसी बा, इसी बात का मैं फजलुल हक कुरैशी से जब मिला था तो मैंने उनसे ये सवाल पूछा था, जो separatist लीडर हैं, मैंने कहा आप आपने इतना लंबा समय गुजारा है और हमेशा वाजपेयी के साथ बात भी करने की कोशिश की, तो आपके लिए आज़ादी का मतलब क्या है? तो उन्होंने मुझसे कहा कि मेरे लिए आज़ादी का मतलब एक ऐसा सोल्यूशन है जो इंडिया के लिए भी रेस्पेक्टेबल हो और कश्मीरियों के लिए भी रेस्पेक्टेबल हो। मुझे लगता है ऐसी आज़ादी तो हम निकाल ही सकते हैं, इसमें ना हमारी टेरिटरी डिस्टर्ब होगी, ना कश्मीर हमारे हाथ से निकलेगा और ना हमारी सेना को और कश्मीरियों को इतना बलिदान देना पड़ेगा। तो ऐसा कोई सोल्यूशन अगर सरकारें निकाल सकती हैं, रास्ता उसका बातचीत और प्यार, विश्वास।
रास्ता उसका?
सबसे ज़्यादा खोया हमने विश्वास है। आज कश्मीर में हालत यह है कि नाली भी चोक होती है तो लगता है कि भारत सरकार की कोई साजिश होगी, तो ये भरोसा खो देना है। उस भरोसे को हासिल करना, थोड़ा जो वाजपेयी जी कहते थे कि मर, बंदूक की जगह मरहम की पॉलिसी रखना, आर्मी हमारी रहे, अभी अभी तुरंत आर्मी हटाई नहीं जा सकती है वरना आ, सारा कुछ नहीं संभाला नहीं जाएगा, लेकिन आर्मी को ऐसा कुछ पॉलिसीज़ बनाना जिससे आर्मी धीरे धीरे हम कम कर सकें, भरोसा जगा सकें, वहाँ के लोकल गवर्नेंस को मजबूत कर सकें, वहाँ लोकल नए लीडर्स उभार सकें। चालीस साल से उन्हीं वही लीडर्स पड़े हुए हैं, वही गिलानी, वही भट्ट, वही सारे लोग, नए नए नई लीडरशिप हम उभार सकें, नए तरह की पॉलिटिकल पार्टीज़ वहाँ उभार सकें और लोगों को बता सकें कि नहीं भाई कश्मीर ही हमारा नहीं है, कश्मीरी भी हमारा है। अगर ये भरोसा हम पैदा कर पाएंगे तो क्यों कोई सेना के आ, सेना के दबाव में रहना चाहेगा, क्यों कोई पत्थर चलाना चाहेगा, क्यों कोई गोली चलाना चाहेगा। हर आदमी की बेसिक ख्वाहिश होती है रोटी कपड़ा मकान अच्छे से मिल जाए तो वो अपनी ज़िंदगी काट लेगा। कश्मीरी भी उससे अलग नहीं है।
ये थे अशोक कुमार पांडेय। सुना आपने, अगर आपको देश प्रेम है, देश से मोहब्बत है, कश्मीर से मोहब्बत है, तो कश्मीरियों पर भरोसा कीजिए। शुक्रिया अशोक कुमार पांडेय। अशोक कुमार पांडेय की कश्मीरनामा का तीसरा संस्करण आने वाला है, पढ़िएगा, आपको सामाजिक पृष्ठभूमि, उसकी राजनीतिक पृष्ठभूमि पता चलेगी।
बहुत शुक्रिया जी।
और जब ये चीज़ें चीज़ें पता चलती हैं किसी जगह के बारे में तो नफ़रत अपने आप कम हो जाता है। शुक्रिया, आप देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।